Unacademy के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप सभी हमारे साथ लाइव हैं। Unacademy के इस यूट्यूब चैनल में आप हमारे साथ लाइव हैं। आप सभी का मैं अभिनंदन करते हुए आज का क्लास आरंभ करता हूं। आप सभी का अभिनंदन करते हुए मैं आज का क्लास आरंभ करता हूं। आप सभी जुड़े और आप लोग को इंतजार करने के लिए सॉरी। हाँ आ गए, आ गए। कविता गुप्ता, कविता गुप्ता मैं आ गया, मैं आ गया। अभी आप लोग जल्दी से जुड़िए, जल्दी से जुड़िए और हम लोग स्टार्ट करें। जल्दी से जुड़िए। तो आप लोग तैयार हैं? आप लोग तैयार हैं? प्लीज शेयर करें इस क्लास को, प्लीज शेयर करें और हम स्टार्ट करने जा रहे हैं आप लोग का आज का एमसीक्यू। आप सभी जुड़ें और आज मैं शुरू करने जा रहा हूं। पहला प्रश्न, पहला प्रश्न आपके सामने है। आप सभी का जो जो लोग हैं आप सभी को बहुत बहुत आभार, अभिनंदन। और आज मैं पहला प्रश्न शुरू करने जा रहा हूं आप सभी के लिए। पहला प्रश्न, दूसरी पंचवर्षीय योजना की रूपरेखा किसने तैयार की थी? दूसरी पंचवर्षीय योजना, साउंड आ रहा है? दूसरी पंचवर्षीय योजना किसने शुरू की थी? साउंड आ रहा है आप लोग को? Very good, very good, PC Mahalanobis, very good, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। इसे महालनोबिस मॉडल भी बोला जाता है, इसे महालनोबिस मॉडल भी बोला जाता है दूसरी पंचवर्षीय योजना को। और ये पीसी महालनोबिस ने शुरू की थी दूसरी पंचवर्षीय योजना, और इसे महालनोबिस मॉडल बोला जाता है। तो एक मिनट, ये आप लोग, हाँ, महालनोबिस, महालनोबिस मॉडल भी बोला जाता है इसे। और पहली योजना जो थी वो गाडगिल फार्मूला पर आधारित थी। पहली योजना गाडगिल फार्मूला पर, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ PC Mahalanobis day, very good. सांख्यिकी दिवस, सांख्यिकी दिवस इसको बोला जाता है महालनोबिस के ये पर सांख्यिकी दिवस, सांख्यिकी दिवस बोला जाता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बाबू। अगला प्रश्न आपके सामने, आर्थिक नियोजन किसका विषय है? आर्थिक नियोजन किसका विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, किसी विशेष सूची में नहीं उल्लिखित है। आर्थिक नियोजन किसका विषय है? 72, कल 70 तक मैं करा दिया था, 71 से आज शुरू किया हूं, 71, 72। आर्थिक नियोजन किसका विषय है?
हाँ है, हाँ हैरोड डोमर फर्स्ट प्लान, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ एकदम सही है। आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का है, समवर्ती सूची, हाँ समवर्ती सूची का है, बिल्कुल बिल्कुल, कंकरेंट, एकदम कंकरेंट लिस्ट का है, ठीक है। निम्नलिखित में से भारत की राष्ट्रीय आय का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है? आपके सामने प्रश्न है 73, 73 आपके सामने है प्रश्न 73। निम्नलिखित में से भारत की राष्ट्रीय आय का सबसे मुख्य स्रोत कौन सा है? लाजवाब लाजवाब, गर्दा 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 आप लोग स्टूडेंट हैं, तनी मनी बढ़िया नहीं। अरे एग्रीकल्चर नहीं होगा दिव्यांका विजय। भारत की राष्ट्रीय आय का मुख्य क्षेत्र जो है सेवा क्षेत्र है, एग्रीकल्चर नहीं होगा। एग्रीकल्चर सेवा क्षेत्र से 59% आता है राष्ट्रीय आय में योगदान, 59%। कृषि क्षेत्र से जो है 14%, कृषि क्षेत्र से 14%, केवल 14%, और उद्योग क्षेत्र से 29% भारत के राष्ट्रीय आय में योगदान आता है। उद्योग क्षेत्र से 29%, सेवा क्षेत्र से 59%, तो सबसे बड़ा सेवा क्षेत्र हुआ ना, सबसे बड़ा सर्विसेज से हुआ ना राष्ट्रीय आय में योगदान। हाँ, अगला, भारत में राष्ट्रीय आय समंकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है? भारत में खुश खुश रहिए, खुश रहिए। हाँ जी, सब लोग, मनोहर जी जल्दी से जुड़िए, मनोहर जी आप लोग सब लोग जुड़िए, आशीष राय, सोनी कुमारी, सानी कुमारी, विवेक सम्राट, परवीन झा, कृष्ण जी, राजीव रंजन जी, सब लोग जुड़िए बाबू, सब लोग एकदम बढ़िया। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, बिल्कुल बिल्कुल सीएसओ, सीएसओ द्वारा जो है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन द्वारा भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। एकदम गर्दा गर्दा गर्दा। अगला सवाल, भारत में पहले योजना आयोग थी, अब योजना आयोग तो नीति आयोग बन चुकी है, तो योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? भारत के योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, बिल्कुल गर्दा गर्दा। 15 मार्च 1950 को भारत के योजना आयोग की स्थापना हुई थी। संसद के एक संकल्प द्वारा योजना आयोग की स्थापना हुई थी। अब योजना आयोग का नाम जो है वो 15 जनवरी, 15 जनवरी, शायद 15 जनवरी एक, एक जनवरी है, एक जनवरी, एक जनवरी 2015 को, एक जनवरी 2015 को इसका नाम अब नीति आयोग हो गया, नीति आयोग हो गया। एक जनवरी 2015 से इसका नाम नीति आयोग हो गया। एक जनवरी 2015 से इसका नाम, हाँ एक जनवरी, एक जनवरी, एक जनवरी, आशीष राय जी, इसका आयोग नीति, इसका नाम नीति आयोग हो गया एक जनवरी 2015 से। अगला, अगला प्रश्न आपके सामने है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक जनवरी 2015 से नीति आयोग हो गया। अगला प्रश्न आपके सामने है, देवबंद जानते हैं आप, सहारनपुर यूपी में है, बहुत ही महत्वपूर्ण, जहां की मौलवी, मौलवी के, के लिए जो है तैयार किए जाते हैं लोग, इस्लामिक शिक्षा के बहुत बड़ा केंद्र है देवबंद। देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यहां मौलवी की पढ़ाई की जाती है, मौलवी की पढ़ाई की जाती है। कौन से विद्वान थे जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में जबरदस्त भूमिका अदा की? गजब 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 गजब, मौलाना अबुल कलाम आजाद। इनके नाम के साथ ही जुड़ा हुआ है मौलाना, मौलाना, ये मौलाना थे देवबंद से। और मौलाना अबुल कलाम आजाद 1940 से 46 तक, 1940 से 46 तक कांग्रेस के, कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, कांग्रेस के अध्यक्ष रहे 1940 से 46 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। ये भारत के पहले शिक्षा मंत्री भी हुए, ये भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री भी हुए, प्रथम शिक्षा मंत्री, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री भी हुए मौलाना अबुल कलाम आजाद। हाँ, अगला, शारदा मणि कौन थी जी? शारदा मणि, शारदा मणि कौन थी? हाँ बिल्कुल बिल्कुल आदेश जी, कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष। हाँ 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 बिल्कुल। शारदा मणि कौन थी? वाओ वाओ, ये रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी शारदा मणि, और रामकृष्ण परमहंस की पत्नी थी और विवेकानंद को जो है जाने के लिए इन्होंने ही प्रेरित किया था। शिकागो धर्म सम्मेलन में जाने के लिए उस समय तक रामकृष्ण परमहंस नहीं थे, शारदा मणि ने ही शिकागो धर्म सम्मेलन में जाने के लिए इन्हें प्रेरित किया था। बहुत बढ़िया। मनीषा, मनीषा पांडे, विनय प्रकाश जी, गौतम रौनियार, कविता गुप्ता, के के यादव जी, इरफान वारिस जी, गजब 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 गजब। नहीं, के के यादव जी विवेकानंद की मां नहीं थी, ये ये उनकी पत्नी थी रामकृष्ण परमहंस की। अगला प्रश्न, अंग्रेजी अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी?
अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? गर्दा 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 गर्दा, एकदम गर्दा। दिसंबर, दिसंबर उन्नीस अठारह सौ छप्पन, एकदम सही है, दिसंबर अठारह सौ छप्पन, दिसंबर अठारह सौ छप्पन। अगला, बंबई में अखिल भारतीय व्यापार संघ Congress AITUC, All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई थी? Seventy nine, seventy nine, seventy nine. Wow, मसालेदार बिरयानी जी, मसालेदार बिरयानी जी, कृष्ण जी, विनय प्रकाश पंडित जी, विनय प्रकाश जी आपका गलत है विनय जी, विनय जी, काजल, अरे भाई मिलाइए इसको, ये होगा ए। उन्नीस सौ बीस में मुंबई में हुआ था और इसका, इसकी अध्यक्षता प्रथम अध्यक्ष जो थे, प्रथम अध्यक्ष इसके आप लोग जानते हैं कौन थे? लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय थे इसके प्रथम अध्यक्ष, लाला लाजपत राय थे। बहुत महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण। अगला आपका दिख रहा है गौतम रौनियार, दिख रहा है बाबू, हाँ, लाला लाजपत राय इसके प्रथम अध्यक्ष थे। अमृत बाजार पत्रिका, अमृत बाजार पत्रिका इसके संस्थापक कौन थे? अमृत बाजार पत्रिका इसके संस्थापक कौन थे? गजब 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 गजब, एकदम एकदम सही, शिशिर कुमार घोष, शिशिर कुमार घोष, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, नाना शिशिर कुमार घोष, बहुत बढ़िया। किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन न तो लोगों द्वारा प्रेरित था, न ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? किसने कहा था कांग्रेस आंदोलन के बारे में? कांग्रेस आंदोलन के बारे में यह शब्द किसके थे? कांग्रेस आंदोलन के बारे में, हां हां बोलिए, हां मसालेदार बिरयानी बोलिए, हां एकदम सही, एकदम सही बिरयानी जी, एकदम सही, सही सर सैयद अहमद खान ने कहा था, एकदम सही सैयद अहमद खान ने कहा था कांग्रेस के बारे में। अगला प्रश्न, गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में मुख्य किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? गांधी इरविन समझौते को हस्ताक्षरित होने में पांच मार्च, पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था। पांच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था। इसमें किसने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी? नहीं नहीं नहीं, इसमें तेज बहादुर सप्रू ने, तेज बहादुर सप्रू ने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी, तेज बहादुर सप्रू ने। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने है। अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु, अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था?
क्या बात है, क्या बात है। <laughs> मन, मनोहर यादव जी, मनोहर यादव जी, क्या बात है। अरे वाह, कविता गुप्ता, कविता गुप्ता, दिव्यांका विजय, पूजा, गर्दा गर्दा गर्दा, राजन जी, राजा कुमार, गर्दा हैं आप लोग जी। बिहार, बिहार जो है अंग्रेजी शासनकाल में अफीम उत्पादन में प्रथम था। वर्तमान में अफीम उत्पादन में कौन है? वर्तमान में भारत का कौन सा राज्य अफीम उत्पादन में प्रथम है? तो वर्तमान में मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश वर्तमान में जो है वो अफीम उत्पादन में, वर्तमान में अफीम उत्पादन में मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश जो है वर्तमान में मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न आपके सामने है, निष्क्रिय विरोध, निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? अरविंद घोष। निष्क्रिय विरोध, मैं आप लोग के साथ चलता हूं बिल्कुल अभी। निम्नलिखित अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था? उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था कौन सा? उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था। उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक कौन सा पेपर था? न्यूज़पेपर कौन सा था उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक? उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक लीडर था, लीडर, लीडर था उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक। अगला, वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से वार्ताएं की? वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था? मैंने बताया आप लोगों से कि उन्नीस सौ, मैंने बताया 1940 से लेके 46 तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, तो यही ना होगा, दोनों से बात करेंगे। 1942 में आया था क्रिप्स मिशन, तो 1942 में क्रिप्स मिशन और सबसे इन्होंने ही बात किया था। सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई?
सांप्रदायिक अवार्ड में कितनी सीटें थी और पूना पैक्ट जो गांधी जी से हुआ था उसमें सीटें बढ़ा दी गई थी, तो दोनों कितनी कितनी सीटें थी? दोनों कितनी कितनी सीटें थी? कितनी इंग्लैंड से सीटें मिली थी और कितनी गांधी से समझौता के बाद मिली? एकदम सही है बी, एकदम सही बी होगा, बी होगा। इकहत्तर सीटें थी सांप्रदायिक अवार्ड में, और इसी को गांधी जी से वार्ता में जो कि उन्होंने मांग की थी कि एक अलग निर्वाचन क्षेत्र होना चाहिए, गांधी जी ने कहा नहीं, अलग निर्वाचन क्षेत्र नहीं बल्कि उसी में मिलकर आप सीट बढ़ा लीजिए, लेकिन एक साथ जो है वो आप चुनाव में भाग लीजिए। निम्नलिखित उद्योगपतियों में निम्नलिखित उद्योगपतियों में कौन लंबे समय तक एआईसीसी के खजांची रहे तथा कौन लंबे समय तक एआईसीसी के खजांची रहे तथा जेल भी गए? एकदम सही है, बिल्कुल सही है, जमनालाल बजाज, जमनालाल बजाज, बजाज बजाज कंपनी के, बजाज कंपनी के मालिक जमनालाल बजाज, बिल्कुल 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 बिल्कुल। अगला प्रश्न, वर्ष 1899 1900 के मुंडा क्रांति के नेता कौन थे? वर्ष 1899 और 1900 के मुंडा क्रांति के नेता कौन थे? मुंडा क्रांति के नेता कौन थे? बिरसा मुंडा, बिरसा मुंडा, बिल्कुल बिरसा मुंडा, इन्हें बिरसा मुंडा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उलगुलान, इनका आंदोलन जो था उलगुलान कहलाता था, उलगुलान, उलगुलान इनका कहलाता था। और बिरसा मुंडा जो है इन्होंने उलगुलान आंदोलन किया था या मुंडा विद्रोह हुआ कहा जाता है। और रांची और खूंटी जिले में जबरदस्त जबरदस्त। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? अखिल भारतीय किसान सत्र के किसान संघ के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? अखिल भारतीय किसान संघ के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की थी? किसने की थी? हाँ, स्वामी सहजानंद। उन्नीस सौ छत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस में लखनऊ में हुआ था, लखनऊ में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे स्वामी सहजानंद और एनजी रंगा इसके सचिव थे। एनजी रंगा सचिव थे, ये आंध्र प्रदेश के किसान नेता थे एनजी रंगा, और ये सचिव थे, इसके सचिव थे एनजी रंगा। बहुत सुंदर। अगला, हाँ good evening, good evening, good evening Rashmi Kumari, good evening बाबू, गुड इवनिंग। 1936 में, 1936 में सपना सपना चौहान, 1926 नहीं 1936, 1955 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? 1955 में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? वाह क्या बात है, क्या बात है आशीष राय, क्या बात है आशीष राय, गर्दा गर्दा गर्दा, एकदम गर्दा, एकदम गर्दा आशीष जी, वाह। हाँ मेजर बारो, हाँ मनीषा पांडे, मनीषा पांडे आलोक यादव, मनीषा पांडे आलोक यादव, गर्दा गर्दा, दिव्यांका विजय, मसालेदार बिरयानी, मसालेदार बिरयानी जी, गजब। बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक में भाग लिया था। बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी के बैठक में भाग लिया था, बताइएगा। गजब गजब, वाह। अगला प्रश्न, हाँ ये ये फणींद्रनाथ, फणींद्रनाथ घोष, फणींद्रनाथ घोष थे, फणींद्रनाथ घोष, हाँ बिल्कुल। अगला प्रश्न, बिहार के बहुत बड़े क्रांतिकारी फणींद्रनाथ, हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अरे मनोहर यादव जी, आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए, आप लोगों के साथ रहने में मजा आता है, मैं चार्ज हो जाता हूं आप लोगों के साथ, आप लोगों के साथ चार्ज हो जाता हूं। उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? गजब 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 गजब। ये क्वेश्चन कैसे पूछता है? ये क्वेश्चन की स्वतंत्रता के समय, स्वतंत्रता के समय उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? वही वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा उलाट करके पूछ दिया है, वही वाला क्वेश्चन है, थोड़ा उलाट करके पूछ दिया है। अगला, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ बाईस में अधिवेशन हुआ था? बिहार में किस स्थान पर, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उन्नीस सौ बाईस में अधिवेशन हुआ था? आपके सामने प्रश्न, शानदार प्रश्न आपके सामने।
गजबे गजबे, गया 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 एकदम। और चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी, चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी, चितरंजन दास ने इसकी अध्यक्षता की थी। बहुत बढ़िया। और बाद में 1923 में, बाद में 1923 में, बाद में 1923 में जो है, हां, और 1923 में इन्होंने जो है स्वराज पार्टी की स्थापना की। सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या है? सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत क्या? मुख्य स्रोत पूछ रहा है, मुख्य स्रोत। देखिए कई बार लोग जो है, कई बार गड़बड़ हो जाता है। मुख्य स्रोत क्या है? सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत। साउंड आया? Hello hello, my testing one two three, ठीक है, साउंड आया? अभी साउंड आया? साउंड आ गया ना? ओके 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 ओके। तो अरब सागर के पानी की औसत खरापन कितनी है? अरब सागर के पानी का औसत खरापन 35% इकाई इसको बोलते हैं, पीपीटी 35% इकाई। इसका मतलब किसी भी सागर में औसत खरापन जो है, पानी का औसत खरापन धरती पर किसी भी सागर में, किसी भी सागर महासागर में औसत खरापन जो है वो 35% इकाई है। इसको पीपीटी में व्यक्त करते हैं, यानी 1000 ग्राम में 35 ग्राम। पीपीटी का मतलब होता है 1000 ग्राम में 35 ग्राम। हां, विश्व में सबसे अधिक लोहा उत्पादन करने वाला देश है, विश्व में सबसे अधिक लोहा उत्पादन करने वाला देश है कौन? विश्व में सबसे अधिक लोहा उत्पादन करने वाला देश है कौन?
एकदम बढ़िया। विश्व में सबसे अधिक लोहा उत्पादन करने वाला देश चीन है और दूसरे नंबर पर कौन है? और दूसरे नंबर पर अपना भारत है। दूसरे नंबर पर अपना भारत है, भारत दूसरे नंबर पर। एक नंबर पर चीन है और दो नंबर पर अपना भारत है। दो नंबर पर अपना भारत है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या सबसे अधिक है? निम्नलिखित में से किस राज्य में, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या सबसे अधिक है? अनुसूचित जाति के लोगों की संख्या सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में है, सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में है। प्रतिशत जो है सबसे अधिक पंजाब में है, प्रतिशत सबसे अधिक पंजाब है, मेन उत्तर प्रदेश में है। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? बहुत बढ़िया प्रश्न है आपके लिए। भारतीय संविधान में कौन सा ऐसा अधिकार है, मौलिक अधिकार है जो गैर नागरिक, जो विदेशी हैं उनको भी प्राप्त है? भारतीय नागरिकों को कौन सा अधिकार, ऐसा अधिकार है जो विदेशियों को भी प्राप्त है? विदेशियों को भी प्राप्त है। ए ए होगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये सबको प्राप्त है। अनुच्छेद बत्तीस से सबको प्राप्त है। हां, ए होगा ए। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता विदेशी को नहीं है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं है। देश में कहीं घूमने की स्वतंत्रता विदेशी को प्राप्त नहीं है। संपत्ति अर्जित करने की स्वतंत्रता विदेशियों को प्राप्त नहीं है। विदेशियों को केवल संवैधानिक निराकरण का अधिकार प्राप्त है, यह अर्थात अनुच्छेद बत्तीस प्राप्त है, यह प्राप्त नहीं है। उन्नीस प्राप्त नहीं है, उन्नीस का कोई भी प्राप्त नहीं है। संपत्ति अर्जित करना भी प्राप्त नहीं है। उन्हें केवल और केवल कहीं भी घूमने का अधिकार प्राप्त नहीं है, उन्हें केवल बत्तीस के तहत संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्राप्त है। क्लियर है? अगला, निम्नलिखित में से कौन सा मानव अधिकार संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? कौन सा मानव अधिकार संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार है? निम्नलिखित में कौन सा मानव अधिकार संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है, बताइएगा।
गजब गजब गजब, धुआंधार बाबू, धुआंधार। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद, अनुच्छेद 21 ए, अनुच्छेद 21 ए मौलिक अधिकार है ना शिक्षा का अधिकार, अनुच्छेद 21, हाँ, RTE right to education, RTE right to education Babu, right to education, एकदम सही, एकदम सही, एकदम सही, गर्दा। अगला प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण कहां होता है? प्रकाश संश्लेषण कहां होता है? अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रकाश संश्लेषण कहां होता है? अगला प्रश्न सिक्सटीन, एकदम सही है, क्लोरोप्लास्ट में। 50 क्वेश्चन हम अब ला रहे हैं, अब आप लोग के लिए 50 क्वेश्चन हम ला रहे हैं क्लोरोप्लास्ट में, एकदम सही, एकदम सही। जीनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? जेनेटिक्स निम्नलिखित में से किसका अध्ययन है? जेनेटिक्स किसका अध्ययन है? जेनेटिक्स किसका अध्ययन है? आशीष राय लाजवाब, आशीष, आशीष, मनीषा पांडे, आशीष, मनीषा पांडे, विनीता, विनीता, गजब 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 गजब, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया। विभा यादव, विभा यादव, ज्योतिष कुमार, कृष्णा मोहन सिंह, गजब गजब, मौसम वर्मा, मौसम वर्मा, पूजा कुमारी, मुकेश कुमार, सब लोग गर्दा है जी, गर्दा आप लोग, बहुत शानदार, बहुत शानदार। अरे अनुवांशिकता और विचरण का ना, अनुवांशिकता और विचरण का ना होगा। अगला, मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है, इसको बनाइए, दिमाग लगाइए। मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? देखिए आप लोग गड़बड़ा रहे हैं मसा, मसालेदार biryani ji. No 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 no, एकदम ये जो है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पर, लैंगिक जनन पर काम करता है, अलैंगिक पर नहीं काम करता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मींस नर और मादा। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन उसको कहते हैं जिसमें नर और मादा अलग अलग हो, नर और मादा अलग अलग हो। इन्होंने मटर पर काम किया था, मटर पर, मटर पर काम किया था इन्होंने, और मटर जो है इसके मम्मी पापा अलग अलग थे, मम्मी पापा अलग अलग थे, इसी पर तो इन्होंने काम किया कि अगर मम्मी लंबा हो, लंबी हो और पापा छोटे हो, या मम्मी छोटी हो पापा लंबे हो तो क्या होगा? तो मटर पर में लैंगिक प्रजनन होता है, जो भी पुष्प वाले पौधे हैं उसमें लैंगिक प्रजनन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और जिसमें भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा उसमें जो है मेंडल का आनुवंशिकता का नियम लागू होगा। बिल्कुल। अगला, पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? पटना में किस किस सिख सिख गुरु का जन्म हुआ था? पटना में किस सिख किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? एकदम सही, पटना में सिख गुरु गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था। एकदम सही, गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था। हाँ हाँ, सिखों के दसवें गुरु, दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म हुआ था, दसवें और अंतिम गुरु भी, अंतिम गुरु भी। और इनका जन्म जो है पटना सिटी में हुआ था, पटना, पटना साहिब में, पटना साहिब में हुआ था, पटना साहिब में इनका जन्म, पटना साहिब में। और यही जो है हर मंदिर है अभी पटना में, हर मंदिर यही है, हर मंदिर पटना साहिब में, यहीं पर उनका जन्म हुआ था। फोर जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त होता है? फोर जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जी किसके लिए प्रयुक्त होता है? हाँ, सोलह सौ छियासठ में, बिल्कुल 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 सोलह सौ छियासठ में। अगला प्रश्न है आपके सामने, question number twenty, question number twenty, four G spectrum में अक्षर जी किस शब्द के लिए प्रयुक्त होता है? वाओ, लाजवाब स्टूडेंट, लाजवाब जवाब, गर्दा गर्दा गर्दा, इतना बढ़िया स्टूडेंट, गर्दा जी गर्दा। फोर जी माने जनरेशन, फाइव जी अब आ रहा है, अब फाइव जी आ रहा है, तैयारी कीजिए। और फास्ट हम लोग करेंगे क्वेश्चन, और फास्ट क्वेश्चन करेंगे हम लोग यूट्यूब पर फाइव जी में। पर्यावरण किससे बनता है? पर्यावरण किससे बनता है? पर्यावरण किससे बनता है? वाह, devil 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 twenty one, बहुत बढ़िया। हाँ प्रियंका, प्रियंका, सब लोग का सही है, सब लोग का, सब लोग का सही है, सब लोग पास, सब लोग पास, हंड्रेड परसेंट से पास, सब लोग, सब लोग, सब लोग, सब लोग सही हैं, सब लोग सही हैं। अगला, बिहार के उद्योगों का कमिश्नर का दफ्तर कहां है? अगला, बिहार के उद्योगों के कमिश्नर का दफ्तर कहां है? Good evening, good evening Mona, Mona good evening, good evening Mona. Bihar के उद्योगों का आ, के कमिश्नर का दफ्तर कहां है?
बिहार के उद्योगों के कमिश्नर का दफ्तर कहां है? सुपर चैट, सुपर चैट करूं क्या नाम लेने के लिए? अरे नहीं रे, अरे गजब गजब गजब, अरे नाम मैं ले रहा हूं बाबू, दस बार नाम ले लूंगा, दस बार। आप सुपर चैट राहुल श्री, राहुल श्री, राहुल श्री, राहुल श्री, दस बार नाम ले लिया। सुपर चैट नहीं, सुपर चैट नहीं, क्या बार गर्दा गर्दा मसालेदार बिरयानी जी, धुआंधार धुआंधार है आप लोग। तो उद्योगों के कमिश्नर का मुख्यालय जो है पटना में है, पटना में। गजब गजब गजब, बिहार के उद्योगों का कमिश्नर दफ्तर पटना में स्थित है। वेरी गुड। अगला प्रश्न बिहार से ही, अगला प्रश्न बिहार से ही, उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? अगला प्रश्न बिहार से ही, उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? उत्तर बिहार, जल्दी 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 जल्दी, गर्दा गर्दा, बाढ़ के लिए, बाढ़ के लिए गर्दा गर्दा गर्दा। उत्तर बिहार लगभग अड़सठ अड़सठ परसेंट भूभाग जो है बिहार का वो बाढ़ के अंतर्गत शामिल है, अड़सठ परसेंट। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा शहर राष्ट्रीय राजमार्ग टू पर स्थित नहीं है? अगला प्रश्न आपके सामने है, बिहार का कौन सा शहर राष्ट्रीय राजमार्ग टू पर स्थित नहीं है? अगला प्रश्न आपके सामने है बाबू, निम्नलिखित में से कौन सा शहर राष्ट्रीय राजमार्ग टू पर स्थित नहीं है? 24 का क्वेश्चन, 24 का, वाओ, 24 राष्ट्रीय राजमार्ग टू पर स्थित नहीं है। पटना, पटना, अरे पटना एनएच थर्टी पर ना है, पटना एनएच थर्टी पर है, एनएच थर्टी पर। निम्नलिखित में से कौन सा? आप लोग प्लीज शेयर करें, प्लीज शेयर करें, प्लीज शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें, प्लीज शेयर करें और लाइक करें। लाइक बहुत कम है, लाइक बहुत कम है, शेयर और लाइक करें। ये सभी एनएच टू पर है, जीटी रोड, इसको जीटी रोड बोला जाता है, जीटी रोड, जीटी रोड बोला जाता है इसको। और इस पर औरंगाबाद, ये मोहनिया से शुरू होता है, मोहनिया, सासाराम, औरंगाबाद। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नाम लेते हैं रागिनी सिंह, उमा कुमारी। हां, लाइक करें, शेयर करें। किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? किसके प्रयत्नों से बिहार का प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ?
किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ? एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, दीप नारायण सिंह, एकदम सही है, दीप नारायण सिंह के प्रयत्नों से। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अगला प्रश्न, बिहार में प्रमुख समाचार पत्र, बिहार में प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? बिहारी के संपादक कौन थे? प्रमुख समाचार बिहारी के संपादक, एकदम बढ़िया, एकदम बढ़िया, बाबू महेश्वर प्रसाद, बाबू महेश्वर प्रसाद एकदम सही है, एकदम सही है, एकदम सही है। अगला, राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? अगला प्रश्न 28 नंबर, राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? 28 नंबर प्रश्न। अब हम आप लोग को 50 प्रश्नों की श्रृंखला देने जा रहे हैं प्रतिदिन। 28 नंबर प्रश्न, राजकुमार शुक्ला। सर गौतम का नाम लीजिए नहीं, गौतम भाग जाइएगा गौतम जी, अरे भाग मत बाबू, अरे बाबू भागिए मत, रहिए गौतम रौनियार जी। हाँ मुरली भरहवा, मुरली भरहवा, गौतम जी भागिए मत, यहीं रहिए, यहीं रहिए, क्या बात है। मुरली भरहवा गांधी जी के पीछे चुंबक जैसा लग गए थे, आ गांधी जी को ले आके ही माने। 1917 में गांधी जी को लाए और इसी इन्हीं के चलते चंपारण सत्याग्रह हुआ, नील आंदोलन, नील आंदोलन इन्हीं के चलते नील के विरोध में चंपारण सत्याग्रह हुआ। मुरली भरहवा के थे। श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता, श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता थे कहां के? श्री निवारण चंद्र दास गुप्ता, सपना, मनोहर यादव जी, सबका नाम मैं ले रहा हूं। हां, निवारण चंद्र दास गुप्ता ये पुरुलिया के थे, पुरली पुरुलिया के। निवारण चंद्र दास गुप्ता पुरुलिया के थे, पुरुलिया के थे निवारण चंद्र दास गुप्ता। निम्नलिखित में से कौन शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, ये ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है, ये वेलिंगटन न्यूजीलैंड की राजधानी है, न्यूजीलैंड की। ये रियाद, रियाद कहां की राजधानी है? सऊदी अरब की, सऊदी अरब की राजधानी है। और ये कहीं की राजधानी है सिडनी, सिडनी ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है, सिडनी ऑस्ट्रेलिया का एक शहर है, बिल्कुल। अगला, पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहां पर है?
अगला प्रश्न, पूर्वी मध्य रेल क्षेत्र का मुख्यालय कहां पर है? पूर्वी मध्य रेल क्षेत्र का मुख्यालय कहां पर है? विनय यादव जी, विनय यादव जी, हाँ सिडनी शहर ऑस्ट्रेलिया का, हाँ हाँ हाजीपुर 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 हाजीपुर, एकदम सही। पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय हाजीपुर। कुंवर सिंह कहां के राजा थे? कुंवर सिंह कहां के राजा थे? कुंवर सिंह, कुंवर सिंह कहां के राजा थे? कुंवर सिंह कहां के राजा थे? कुंवर सिंह कहां के राजा थे? अगला प्रश्न आपके सामने, कुंवर सिंह कहां के राजा थे? कुंवर सिंह, कुंवर सिंह जगदीशपुर के, जगदीशपुर के, बिल्कुल जगदीशपुर के राजा भोज के वंशज थे लोग, राजा भोज के वंशज थे, भोज के वंशज थे लोग, राजा भोज के वंशज थे, राजा भोज के वंशज थे लोग, एकदम बढ़िया। अगला, डूरंड कप खेल किससे संबंधित है? डूरंड कप खेल का संबंध किससे है? अगला प्रश्न आपके लिए, डूरंड कप खेल का संबंध किससे है? डूरंड कप खेल का संबंध किससे है? प्रश्न संख्या 35, डूरंड कप बहुत ही पुराना, बहुत ही पुराना जो है फुटबॉल, और अभी कोलकाता में होने जा रहा है, कोलकाता में अभी होने जा रहा है डूरंड कप फुटबॉल, और बहुत ही पुराना, भारत का, भारत का सबसे पुराना, भारत का सबसे पुराना फुटबॉल, सबसे पुराना फुटबॉल प्रति फुटबॉल चैंपियनशिप, चैंपियनशिप भारत का सबसे पुराना फुटबॉल चैंपियनशिप है डूरंड कप, सबसे पुराना। वेरी गुड, वेरी गुड। अगला, निम्नलिखित में से कौन शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? इनमें से कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? आपके सामने है प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा शहर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है? गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, फतेहपुर गंगा नदी के किनारे स्थित नहीं है, सही है, सही है, सही है। अगला, काहिरा का समय ग्रीनविच से दो घंटे आगे है, अतः यह स्थित है। ध्यान दीजिएगा, बड़ी बढ़िया सवाल है, बड़ी बढ़िया सवाल है, देशांतर से, देशांतर से सवाल है, देशांतर से। एक घंटा बराबर, एक घंटा इक्वल टू तीस मिनट, एक घंटा इक्वल टू पंद्रह डिग्री होता है, पंद्रह डिग्री, पंद्रह डिग्री, पंद्रह डिग्री इक्वल टू एक घंटा।
पंद्रह डिग्री एकदम सही मसालेदार बिरयानी जी, एकदम आगे है तो ईस्ट होगा, आगे है ईस्ट होगा, और एक घंटा बराबर पंद्रह डिग्री तो दो घंटा इक्वल टू तीस डिग्री, तीस डिग्री तो तीस डिग्री ईस्ट पर होगा, तीस डिग्री पूर्वी देशांतर होगा, तीस डिग्री पूर्वी देशांतर। वेरी गुड, गर्दा गर्दा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपके सामने है, एकदम बढ़िया। अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां है? अगला प्रश्न, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहां है? अंतरराष्ट्रीय न्यायालय। अगला प्रश्न question number thirty eight, question number thirty eight, अंतरराष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय हेग में है, हेग, हेग नीदरलैंड में है, नीदरलैंड में है, और इसमें पंद्रह जज रहते हैं, पंद्रह जज, और इनका कार्यकाल नौ वर्ष होता है, इनका कार्यकाल नौ वर्ष होता है, नौ वर्ष होता है इनका कार्यकाल। हेग में है, नीदरलैंड में, हाँ द हेग एकदम। तो इस तरह आज हम लोग पचास प्रश्न कर लिए, आज पचास प्रश्न कर लिए। आप लोग हमारे साथ लाइव हैं, crack BPSC with India largest learning platform. और आपको मैं बता दूं, प्रतिदिन पांच बजे, प्रतिदिन पांच पीएम में मैं Unacademy पर, Unacademy के लर्निंग ऐप पर, Unacademy के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर मैं पांच बजे प्रतिदिन एक सौ प्रश्न लाता हूं, एक सौ प्रश्नों की श्रृंखला प्रतिदिन पांच बजे, जिसमें पंद्रह प्रश्न करंट अफेयर्स के होते हैं और करंट और ये आप उसमें हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप को। और यहां पर अगर अनलॉक मांगेगा तो आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं, अजय व Ajay YT live, Ajay YT live, Ajay YT live आप यूज कर सकते हैं। यहां पर आप अगर आएंगे तो यहां देखिएगा मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को करंट, करंट का क्वेश्चन होता है और इसका साढ़े सात बजे डिस्कशन होता है, आप इसमें भाग ले सकते हैं। थैंक यू बाबू। यहां पर एक स्कॉलरशिप टेस्ट भी चलता है और ये जिसमें पंद्रह विनर जो संडे को चलता है, जिसमें पंद्रह जो टॉप विनर होते हैं उनको जो है यहां पर आप देखेंगे कि पचास परसेंट तक स्कॉलरशिप दिया जाता है। यहां दरोगा के लिए फ्री टेस्ट शुरू हुआ है, इसमें भी आप भाग ले सकते हैं। बुनियाद एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट है, इसमें भी भाग ले सकते हैं। यहां विषय विशेषज्ञ गुरुओं के नेतृत्व में, विषय विशेषज्ञ गुरुओं के नेतृत्व में यहां जो है वो चलता है, अलग अलग विषय का टेस्ट चलता है, उसमें भी आप भाग ले सकते हैं। Unacademy का प्लस क्लास लाजवाब होता है, इसके फीचर्स एकदम लाजवाब हैं, घर बैठे आप तैयारी कर सकते हैं Unacademy के प्लस क्लास में। यहां पर शानदार इंडिया के टॉप educator आपको गाइड करते हैं। आप Unacademy के प्लस क्लास से जुड़िए और लाजवाब यहां इस पूरे सिलेबस को कवर किया जाता है, एग्जाम तैयार कराया जाता है, डाउट क्लियरिंग सेशन होता है, लाइव टेस्ट सीरीज होता है, स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ में उपलब्ध कर, क्या नहीं है Unacademy. घर बैठे तैयारी कीजिए। और अभी अभी बैच शुरू हो रहा है, आप इसमें जुड़ सकते हैं। जैसे विजय bpsc बैच है 68 BPSC PT और मेंस के लिए 25 अगस्त से शुरू हो रहा है और इसमें टॉप educator होते हैं। आप देखिए, मैं यहां साइंस पढ़ा रहा हूं और जनरल साइंस के सारे विषय, टारगेट 67th BPSC, आप अगर नहीं जुड़े हैं तो टारगेट में भी 67th में आप जुड़ सकते हैं। और ये 27 अगस्त से शुरू हो, हो रहा है, इसमें भी सभी टॉप educator जो है आपके साथ आपको गाइड करेंगे। BPSC prelims, BPSC mains, Bihar SI, CDPO और बिहार के जितने भी एग्जाम होते हैं उन सभी एग्जाम के लिए एक ही जो है Subscription है। और आप अभी अगर तक अगर नहीं किए हैं तो अभी Subscribe नाउ कीजिए। यहां पर 12 महीना 24 महीना जो है उस उसका अगर आप Subscription लेते हैं तो आपको जो चार्ज है उसमें छूट हो जाएगा। अगर आप Ajay YT live, Ajay YT live जो है आप करते हैं तो आपको 10% छूट मिलेगा और मैं आपको वहां गाइड करूंगा। यहां देखिए Unacademy वालों की तरफ से आपके लिए जबरदस्त उपहार, 12 महीने पर 2 महीने का फ्री, 24 महीने पर 3 महीने का Subscription फ्री और एक सुपर कॉम्बो ऑफर आया है। बिहार और यूपी के लड़के एक साथ कंबाइंड Subscription ले सकते हैं और बिहार और यूपी के सारे एग्जाम्स का तैयारी एक साथ कर सकते हैं। तो इसके लिए भी आप, आप जो है Ajay, Ajay YT live, YT live जो है आप अगर करते हैं तो 10% छूट मिलता है। इस प्रकार आप जो है आप यूट्यूब को, यूट्यूब पर Subscribe कर सकते हैं Unacademy को। आप जो है आपका अपना Unacademy बहुत ही शानदार। मिलते हैं कल 7:30 बजे। बहुत बहुत धन्यवाद। इस तरह आप जो है वो खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए और हंसाते रहिए। कल मिलते हैं जीएस के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।